हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है किसान बागवान चैनल पे। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा साग बताऊंगा जो कि नेपाल से इसका सीड मेरे को कुछ नेपालियों ने दिया था। नेपाली साग भी बोलते हैं इसको आप, रायो का साग और तोरी, इस तरह से कुछ इसको बोलते हैं। तो इसका जो साग होता है वो बहुत ही टेस्टी होता है। जैसे सरसों का साग होता है उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट होता है। और इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि ये एक बार अगर आपने लगा दिया ये तो ये बार-बार वहाँ पर उगता रहता है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पहले का लगा हुआ था तो यहाँ इसका इस तरह से आप देख सकते हैं सरसों की तरह ही इसमें फूल आते हैं। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से इसमें फूल आते हैं। अगर आप इसे नहीं उखाड़ेंगे तो ये झड़ के यहीं पर दोबारा से लग जाएगा। और जो इसका बीज है वो इस तरह से तैयार होता है, ये आप देख सकते हैं। ये इस तरह से इसका बीज तैयार होता है, इसके अंदर दाने निकलते हैं। मैं आपको दिखा दूंगा अगर कहीं इसमें तैयार हुआ होगा। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से इसमें अंदर बीज निकल निकलता है। कुछ दिन बाद ये जब पक जाएगा तो ये ब्राउन से कलर का हो जाएगा। अब ये पका नहीं है और ये बार-बार उग जाता है। और इसकी रेसिपी बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत स्वादिष्ट ये साग होता है। ये आप देख सकते हैं। और काफ़ी चौड़े-चौड़े इसके पत्ते होते हैं। अगर आप इसे नर्सरी में लगा के फिर इसके बूटे साइड में निकालेंगे तो इसका जो सीड्स होते हैं, ये बूटा होता है, वो बहुत ही चौड़ा होता है और बहुत टेस्टी ये चीज़ है। अगर किसी भाई को इसका बीज चाहिए तो मैं आपको इसका बीज फ्री में एक दो महीने बाद प्रोवाइड करवा दूंगा। आपको बस कुरियर चार्जेस, अगर दूर से है आप तो कुरियर चार्जेस देने पड़ेंगे, बाकी मैं ये आपको सेंड कर दूंगा। इसका बीज इस तरह से होता है, बहुत ही लाजवाब चीज़ है। गार्डन में आप इसे लगा सकते हैं, जैसे घर में छोटे कुछ भाई लगाते हैं अपने, जो उन्होंने गार्डन बना रखे हैं, तो वहाँ के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से इसमें छोटे-छोटे बीज निकलते हैं। जब ये पक जाएगा फिर अगर किसी को चाहिए हो तो मैं दे दूंगा, ज़्यादा तो मेरे पास होगा नहीं, जितना थोड़ा बहुत हो जाएगा। इसके तो बीस पच्चीस दाना भी बहुत है, एक बार आपके लगना चाहिए, फिर ये दोबारा से वहाँ लग जाता है। और अगर ये घना आपके लग जाए तो आप पट पट के इसे अलग अलग कर दे, खाद ना इसमें डाले, गोबर से ही अगर आप इसे तैयार करेंगे तो आपके लिए बहुत ही बेटर रहेगा। ये देख सकते हैं आप, ये यहाँ ओले आ गए, उस वजह से ये थोड़ा ख़राब हो गई है, पत्तियाँ कट गई है। और बाकी आप देख सकते हैं इस तरह से ये होता है। बहुत चौड़े चौड़े इसके पत्ते होते हैं, अब तो आधे भी नहीं बचे हैं ये बारिश की वजह से, ओलों ने इन्हें काट दिया है। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से ये होता है और बहुत सारे इसमें निकलता है। और फिर इसमें ऊपर से इस तरह से सीड आता है, आप देख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी चीज़ है ये, जो हमारा दूसरा सरसों का साग होता है उसी के मुकाबले ये भी काफ़ी बेहतरीन चीज़ है। एक टाइप का पालक का काम ये आपके कर लेता है। ये देख सकते हैं आप। और इसमें एक पौधे से कितने सारे सीड्स आ सकते हैं आप देख सकते हैं। ये कितना पौधा है, कितने सीड्स इसमें निकलेंगे ये आप यहाँ देख सकते हैं। इसमें सरसों की तरह ही अंदर से सीड्स निकलेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे कि आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।